So welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन और बहुत बहुत स्वागत है। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आज के वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे new model paper 2022 की परीक्षा में आने वाले जो प्रश्न हैं उनके लिए जो है मॉडल एक प्रकार से मसौदा तैयार करके लाया हूं और आपके सामने पेश करने जा रहा हूं मेरे प्यारे दोस्तों। और आपसे बड़ी उम्मीद है और बहुत ही आशा है कि आप लोग इसको ज़रूर पसंद करेंगे और यही मेरी आशा आप लोग सिद्ध कर दीजिए। बीए द्वितीय वर्ष संबंधित आज का लेक्चर होगा। बीए द्वितीय वर्ष के छात्र छात्राएं हमारे इस वीडियो से लाभान्वित होंगे। Paper 1 जो होगा बीए द्वितीय वर्ष का होगा और सब्जेक्ट जो है आपका कौन सा है, सब्जेक्ट है मेरे भाई, सब्जेक्ट का नाम है आपके मनोविज्ञान। क्या नाम है? मनोविज्ञान। मनोविज्ञान को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Psychology. और मनो यहाँ पर लिखा तो है यहाँ पर Psychopathology, ये Paper 1 का नाम है Psychopathology. और Psychopathology जो पेपर का नाम है इसको हिंदी में क्या कहते हैं? इसको हिंदी में मेरे प्यारे दोस्तों अगर बात की जाए तो इसको मनोव्याधि विज्ञान कहते हैं। क्या कहते हैं? मनोव्याधि विज्ञान जो या फिर मनोविकृति विज्ञान कह सकते हैं। तो वैसे मनोव्याधि विज्ञान जो है इसको कहा जाता है। तो Paper 1 जो है इसका नाम है मनोव्याधि विज्ञान अर्थात Psychopathology. Psychopathology से रिलेटेड यहाँ पर जो प्रश्न एग्जाम से में बन सकते हैं 2022 की परीक्षा में, आने वाले सत्र 2023, 24, 25 इन सभी की परीक्षाओं में अगर पैटर्न नहीं चेंज होता है तो बिल्कुल, हालांकि बात की जाए तो नेक्स्ट ईयर जो सेकंड ईयर के हमारे छात्र छात्राएं होंगे उनके पैटर्न बिल्कुल चेंज हो जाएगा और वह पैटर्न जो होगा पैटर्न यही रहेगा, क्वेश्चंस भी वही आएंगे। हो सकता है कि उनके सिलेबस में सेमेस्टर वाइज परीक्षा हो, जैसे जो फर्स्ट सेमेस्टर में इस समय पढ़ रहे हैं वही आकर के अगले वर्ष मतलब एक प्रकार से अगले छः महीने के लिए वो सेकंड सेमेस्टर की तैयारी करेंगे। तो इस दृष्टि से यहाँ पर ये पढ़ना इंपॉर्टेंट है। ओके, यह बात ध्यान रखेंगे। तो प्रथम प्रश्न पत्र में बात की जाए मनोव्याधि विज्ञान जो है पेपर का नाम है आपके, ठीक। तो यहाँ पर इसको हम समझने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार इससे कैसे प्रश्न एग्जाम से बनते हैं, तो इसको हम समझेंगे। ओके, तो इतनी बात क्लियर हुई तो बड़े ही आसानी से समझेंगे, कोई चिंता करने की आवश्यकता आपको नहीं होनी चाहिए। तो मनोविज्ञान को अंग्रेजी में Psychology कहते हैं और Psychology का जो Paper 1 है उसी के बारे में हम और आप लोग आज की वीडियो के अंतर्गत जो है डिस्कस करेंगे। कौन-कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो कि बन सकते हैं परीक्षा में, उसको हमने बड़े ही आसानी से उसको छांटने का प्रयास किया। आसानी से नहीं, बड़ी ही कठिनाई से हमने एक एक प्रश्नों को ढूंढा है, कौन से प्रश्न लगातार परीक्षा में बन रहे हैं उनको छांटा है उसके बाद में, और ऐसे प्रश्न जो कि एग्जाम्स में लगातार बन रहे हैं और प्रीवियस में पूछे गए हैं उनको ज़रूर हम लोगों ने आपके समक्ष रखा है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ओके, अब इसमें हम चर्चा करेंगे।
ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम से देखने को आएंगे। पेपर टू का थंबनेल कुछ इस प्रकार से होगा। पेपर टू की वीडियो जल्द ही आपके सामने आएगी। उसमें साइ-, सोशल Psychology जो है पेपर टू का नाम है सामाजिक मनोविज्ञान, ठीक, तो इसको भी देखेंगे। अब आइए बात कर लेते हैं, यहाँ पर देखिएगा बी ए बी एस सी दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है। बीए के लिए भी यही जो है क्वेश्चंस होंगे और बीएससी के लिए भी यही क्वेश्चंस होंगे। द्वितीय वर्ष में जो बी ए बी एस सी मतलब बीएससी भी होती है मनोविज्ञान से, Psychology से, तो अगर बीएससी करें तो भी यही जो है पर्चा होगा और जो है अगर बीए करें तो भी उन्हें उनके लिए भी वही है। मनोविज्ञान प्रश्न पत्र का आपके नाम है प्रथम प्रश्न पत्र, उसका नाम है मनोविकृति विज्ञान या फिर मनोव्याधि विज्ञान। आ, सभी खंडों के उत्तर निर्देशानुसार दीजिए, ऐसा प्रश्न में आपसे ज़रूर पूछेगा, ठीक। तो आपका खंड जो होगा तीन खंडों में आपका पर्चा बटा हुआ होगा, या बात भी ध्यान रखेंगे कितने खंडों में, तो तीन खंडों में आपका पर्चा बटा हुआ होगा। और उन तीन खंडों में अगर बात की जाए मेरे भाई, उन तीन खंडों में अगर बात की जाए तो वह तीन खंड जो होंगे, पहला खंड होगा आ, दूसरा खंड होगा बा और तीसरा खंड होगा सा। आ से अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, बा से लघुत्तरीय और सा से दीर्घोत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। अब आइए बात कर लेते हैं आखिरकार जो खास मतलब खंड आ से प्रश्न पूछे जाएंगे वह किस टाइप के होते हैं और कैसे होते हैं। सबसे पहले नोट पढ़ना आपको, सभी खंडों के उत्तर निर्देशानुसार आपको देने होंगे। आप पेपर पढ़िएगा, पेपर में जो भी निर्देश दिया होगा उसको उसके हिसाब से करिएगा, ठीक है। आइए यहाँ पर देखते हैं, तो खंड आ यहाँ पर देखिए, सबसे पहले खंड आ में पहले इसका नोट पढ़िए कि सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग पचास शब्दों में हो। ऐसा है यहाँ पर जो भी बातें लिखी गई हैं इसका उत्तर आपको कितने शब्दों में, लगभग और लगभग पचास शब्दों में देना है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। अब गिनना नहीं कि पचास शब्द है कि चालीस शब्द है, हालांकि पचास शब्द से अगर ज़्यादा ही हो जाए दो चार शब्द तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है बीए में, ठीक। पहला प्रश्न है मनोविकृति विज्ञान को परिभाषित कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मनोविकृति विज्ञान क्या है, इसको परिभाषित करने के लिए आपसे प्रश्न पूछा गया कि आखिरकार मनोविकृति विज्ञान क्या है। तो यह एक प्रकार से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि मनोविकृति जो है विज्ञान क्या होता है। तो मुख्य रूप से जो है, अ, मनोविकृति के बारे में अगर बात की जाए तो जैविक प्रतिमानों, अ, के गुणों और अवगुणों को लेकर के भी प्रश्न पूछे जाते हैं मनोविकृति के विज्ञान के। अ, तो इसके बारे में अगर हम जानना चाहें आपसे, वैसे जो मनोविकृति विज्ञान होता है उसको मॉडल के रूप में हम पढ़ते हैं। मॉडल मतलब कि एक प्रकार से उसको सिद्धांत जो है बहुत सारे दिए गए हैं, उन सिद्धांतों में जो असामान्य व्यवहार वगैरह जो चीज़ें होती हैं, धारणाएं कुछ होती हैं, तो उनके बारे में जो है लगभग जो है जो, जो सिद्धांत बताए गए हैं, सात तरीके से आप सिद्धांत देखेंगे। दृष्टिकोण जो होते हैं, जैसे कि एक जैविक मॉडल या फिर सिद्धांत होता है, उसका दृष्टिकोण होता है मनोविकृति विज्ञान को समझने के लिए। एक मनोसामाजिक मॉडल होता है, एक सामाजिक सांस्कृतिक होता है, एक मनोज्ञात्मक होता है, एक व्यवहारवादी होता है, एक संज्ञात्मक मॉडल होता है, एक मानवतावादी। इन सभी को ध्यान में रखते हुए हम मनोविकृति को समझते हैं। अब इसमें जो है इन सभी चीज़ों का अध्ययन जो किया जाता है कि व्यक्ति की जो है सामान्य जो है एक प्रकार से या असामान्य है, या फिर व्यक्ति में किस प्रकार की चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, असामान्यता क्या है, या फिर एक प्रकार से बात की जाए मनोदैहिक विकार क्या है, मनोग्रस्तता क्या है, लक्षण उसके क्या है, मनोदैहिक हृदय वाहिका क्या है, उसकी विकृतियाँ क्या है, ठीक है, स्नायु विकृतियाँ क्या हैं, असामान्यता क्या है, सामान्यता और असामान्यता में क्या अंतर, दुर्भीति क्या है, मनोग्रस्तता क्या है, मनोविच्छेदी क्या है, मनोविदलता क्या है, विषादी क्या है, द्विध्रुवीय विकृति क्या है, ठीक, इन सभी के बारे में D S M I B क्या है, डी एस एम जो है थ्री क्या है, डिस्थायमिक विकृति क्या है, एक ध्रुवीय विषाद क्या है, विभ्रम क्या है, भ्रांतिपूर्ण क्या चीज़ें होती हैं, व्यक्तिगत विकृति क्या है, मनोदैहिक विकृति क्या होती है, तनाव क्या होता है, मना स्नायु विकृति क्या है, चिंता मनोस्नायु क्या है, ठीक है, मनोग्रस्ता फोबिया क्या होता है, समान व्यक्ति कैसा होता है, कई चीज़ें होती हैं जो कि यहाँ पर ध्यान देने योग्य होती हैं। तो यह बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक। तो मनोविकृति विज्ञान वही होता है। एक दिन में विस्तार से इसके बारे में, इसके जो ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन होते हैं उसको लेकर के एक दिन आपको विस्तार से एक ही वीडियो के अंतर्गत बताने का प्रयास करूँगा, ठीक। तो उस वीडियो को आप सभी लोग इंतजार करें। यहाँ पर आप लोग प्रश्न देखिए कि प्रश्न किस प्रकार से इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से बन सकते हैं। अगला प्रश्न है, असामान्य और समान व्यवहार में क्या अंतर होता है। असामान्य व्यवहार और समान व्यवहार में क्या अंतर होता है, एक प्रकार से ये पूछ रहा है। तो बड़ा लंबा एक प्रकार से आप देखेंगे, अगर इसकी व्याख्या असामान्य और सामान्य लोगों के बारे में बताया जा सके तो उसमें बड़ा अंतर होता है, ठीक है। यह बात ध्यान रखेंगे आप सभी लोग। सामान्य और असामान्यता, सामान्यता को नॉर्मेलिटी कहते हैं, असामान्यता के बारे में भी आप तमाम सारी बातें जानते होंगे। असामान्यता जो होती एक प्रकार से उसके व्यवहार में, जैसे कि जे पी पेज की बात की जाए, उन्होंने कहा कि असामान्य व्यक्ति वह है जिसकी बुद्धि सीमित मतलब हो, उसमें संगेत संवेगात्मक स्थिति पाई जाए, व्यक्तिगत विघटित हो, जिसमें चरित्र दोष हो, व्यक्तिगत जीवन दयनीय हो तथा सामाजिक उत्तरदायित्व निभाने में असमर्थ हो, उसी को जो है एक प्रकार से असामान्य व्यक्तित्व कहा जाता है, असामान्य व्यक्ति कहा जाता है। असामान्य व्यक्तित्व को परखने के लिए मैस्लो तथा मिटलमैन ने कुछ कसौटियों का भी वर्णन किया है। जैसे कि अगर बात की जाए, उन्होंने कुछ विशिष्ट जो है लक्षणों की जो है उपस्थिति बताई है उनके पास, और साथ ही साथ मनोरंजन की कमी बताई है उनमें, सुरक्षित प्रवृत्ति की अधिक मात्रा बताई है, अप्रसन्नता से पीड़ित रहते हैं, दक्षता में कमी बताई है। अन्य विशेषताओं में जैसे कि आत्म मूल्यांकन करने की क्षमता उनमें कम होती है, वास्तविकता से कम संबंध होता है असामान्य व्यक्तियों का, आत्मज्ञान उपयुक्त मात्रा में नहीं होता उनके पास, उपयुक्त जीवन लक्ष्यों का एक प्रकार से नहीं होता, ना होना उनका एक प्रकार से, और अपने समूह की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाते हैं, साथ ही साथ अपने समायोजन जो है एक प्रकार से दोषपूर्ण मानते हैं, पूर्ण अनुभव का, पूर्व अनुभव का लाभ उठाने की क्षमता उनमें नहीं होती है, शारीरिक आवश्यकताओं का अभाव होता है, उपयुक्त संवेगात्मक अभिव्यक्ति का भी एक प्रकार से इसमें अभाव होता है। तो असामान्य व्यक्ति में संगठन का भी अभाव होता है, आश्वास साध्य मानसिक रोगियों का परिवार के लिए बोझ बनना पड़ता है। तो असामान्यता और समानता में कई प्रकार की चीज़ें होती हैं। असामान्य सामान्य व्यक्ति, इन दोनों में बड़ा अंतर होता है। सामान्य और असामान्य की बात की जाए, शब्दों का मनोविज्ञान के क्षेत्र में अगर बात की जाए, मानव व्यवहार से जुड़ा हुआ माना जाता है। व्यक्ति का समान व्यवहार और असामान्य व्यवहार दोनों को समझना क्या है, मनोवैज्ञानिक दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है। इसीलिए इससे प्रश्न एग्जाम से बनते हैं। व्यक्ति के असामान्य व्यवहार को समझने से पहले यह बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मेरे भाई कि उसके समान व्यक्तित्व और व्यवहार को सबसे पहले जाना जाए। अगर व्यक्ति के समान व्यवहार को हम जान लेंगे, उसके व्यवहार को जान लेंगे, तब हम असामान्य व्यक्तियों के व्यवहारों में अंतर स्पष्ट कर पाएंगे कौन असामान्य है कौन सामान्य है। सीमांड महोदय कहते हैं कि वह व्यक्ति समान व्यक्ति है जो भीषण चुनौतियों और कुंठाकारी जो है परिस्थितियों पर काबू पा सके। तो ये चीज़ें होती हैं। अब हम और ये लोग जो है वास्तविकता से प्रभावपूर्ण संपर्क रखते हैं, जो समान व्यक्ति होती हैं, जीवन के वास्तविक उद्देश्य से जो होते हैं उनको ध्यान में रखते हैं। उपयुक्त संवेगात्मकता भी इनमें पाई जाती है और भी कई बातें, उपयुक्त आत्ममूल्यांकन कर सकते हैं, सुरक्षा की उपयुक्त भावना इनके अंदर पाई जाती है, उपयुक्त स्वतः जो है स्फुरणकर्ता मतलब स्फूर्ति होती है इनके अंदर, पूर्व अनुभव से लाभ उठाने की योग्यता होती है, समूह की आवश्यकताओं की पूर्ति करने की भी योग्यता होती है। ठीक, ये चीज़ें होती हैं। तो इतनी बात क्लियर हुई आपकी। आगे समझते चिंता विकृति क्या होती है। अब इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करते रहेंगे धीरे धीरे। बड़ी लंबी कहानी अगर मैं ऐसे समझाऊंगा आपको तमाम सारी चीज़ें तो आपके शायद उतनी ज़्यादा समझ में ना आए, इसलिए आपके सामने लिखी हुई चीज़ें होंगी वो मतलब चिंता मनोस्नायु विकृति के लक्षणों को मैं बताऊंगा कि वो चीज़ें क्या हैं। ओके, हालांकि यहाँ पर अगर बताना चाहें तो बड़ा लंबा होता है प्रोसेस, लेकिन फिर भी अगर आपके सामने प्रस्तुत किया जाए तो भी जो है कई प्रकार की विकृति आप देखेंगे। मनोदैहिक विकृति होती हैं, कुछ कुछ जो है मनोदैनिक विकृति होती, मतलब मनोदैहिक विकृति होती हैं, उनको परिभाषा को लेकर के कई प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक, मना स्नायु विकृति क्या होती है, मनोविकृति क्या होती है, और यहाँ पर पूछा गया है आपसे चिंता विकृति क्या होती है। चिंता विकृति भी एक प्रकार से ही होती है। चिंता विकृति की अगर बात की जाए तो विभिन्न विद्वानों के मतों को अगर देखें तो उनको ध्यान में रखते हुए अगर हम बात करें तो यह एक बात हम कह सकते हैं कि चिंता जो होती है भय से उत्पन्न होती है। किससे उत्पन्न होती है भैया? चिंता जो है भय से उत्पन्न होती है। एक व्यक्ति हैं, उनका नाम है मैकडूगल। तो मैकडूगल जो है वह कहते हैं इसके बारे में कि यह मन स्नायु विकृति उस अवस्था में उत्पन्न होती है जब व्यक्ति जो होता है एक निश्चित उद्देश्य के परिणाम प्राप्त करने के लिए उत्सुक रहता है। जैसे कि मान लेते हैं आप पेपर दे दो और रिजल्ट आने का इंतजार करो तो वो एक प्रकार से चिंता होती है, ऐसी बात मैकडूगल बताते हैं। और ऐसी परिस्थितियों में जब संवेग का जन्म हो जाता है तो उसे यह प्रतीत होने लगता है कि वह कठिनाइयों पर विजय प्राप्त नहीं कर पाएगा। यह यह बताना भी अभीष्ट होगा कि भय व चिंता में अंतर है। तो यहाँ पर भय जो होती है वह मनोस्थिति होती है जो थोड़े से समय के लिए तक मतलब रहती है, लेकिन चिंता अधिक देर तक रहने वाला मनोभाव होता है। तो भय जो होता है थोड़े समय के लिए आता है, लेकिन चिंता लगातार बनी रहती है। भय संवेग का प्रकार है, जबकि चिंता जो होती है भय का संवेगात्मक ही भाव होता है। इसी तरह भय का संबंध उन भयपूर्ण परिस्थितियों से होता है जो वर्तमान में उपस्थित होती हैं, लेकिन चिंता का संबंध ऐसी घटनाओं से होता है मेरे भैया जो भविष्य में भी जो घटित घटनाएँ होती हैं उनसे भी होता है। यह बात आप ध्यान रखेंगे। बट चिंता जो होती है, जो वर्तमान चिंता जो भविष्य में घटित घटनाएँ होती हैं होंगी या फिर जो भूत में घटित हो गई उन पर आप चिंता कर सकते हैं, लेकिन जो वर्तमान की घटनाएँ होती हैं उससे आपको डर लगता है, भय लगता है। एक व्यक्ति है कोलमैन, कोलमैन के अनुसार चिंता मना स्नायु विकृति के उन्होंने जो कुछ लक्षण बताए हैं, पहली तो बताई है कि एकाग्रता की अयोग्यता होती है इनमें, और दूसरी लक्षण बताया कि निर्णय लेने की कठिनाई भी इनमें होती है, अत्यधिक संवेदनशील होते हैं ये व्यक्ति लोग, उत्साह में इनकी कमी आ जाती है चिंता करने के उपरांत, निद्रा विक्षोभ की भी एक प्रकार से इनमें जो है चीज़ें होती हैं। एक एक चीज़ है फोबिया, कभी कभी आपसे पूछ ले कि फोबिया के कुछ उदाहरणों को बताइए, तो फोबिया जो होती है विवृत स्थान का भय होता है फोबिया के उदाहरण में, विवृत स्थान का भय, और एक प्रकार से भीड़ भीत भीड़ का भय, रुधिर भीत खून को देख कर डर जाते हैं फोबिया वाले लोग, ठीक है। संसर्ग भीत एकांत में रहने का भय, और उसके बाद में चलन भीत चलने से डरते हैं लोग, पीड़ा भीति पीड़ा का भय रहता है उनको, मनोग्रस्तता बाध्यता क्या है, बाध्यता क्या होती है, भीषिका विकृति क्या है, कई बातें हैं। ये सब लंबी लंबा प्रोसेस है, किसी दिन आपको जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के वीडियो को समझाते हुए इन सभी मुद्दों पर चर्चा हम कर लेंगे, ठीक है। तो आप परेशान बिल्कुल भी मत होइएगा कि क्या क्या चीज़ें हमने बताया क्या नहीं बताया। विशिष्ट दुर्भीति क्या होती है, दुर्भीति के प्रकार क्या हैं। दुर्भीति वैसे तीन प्रकार की होती है, एक विशिष्ट दुर्भीति, एक एगोरा दुर्भीति और एक सामाजिक दुर्भीति। विशिष्ट दुर्भीति में क्या होता है, यह एक ऐसा असंगत भय होता है जो विशिष्ट वस्तु या परिस्थिति की उपस्थिति या उसके अनुसार पात्र से ही होने लगता है। जैसे कुत्ते से डरना, मकड़ी से डरना, छिपकली से डरना, ये सब क्या है, विशिष्ट दुर्भीति के लक्षण हैं। ऐसे अगर कोई व्यक्ति बिल्ली से डर रहा है तो उसको कौन सी फोबिया है, तो उसको एई मतलब एलूरोफोबिया है। क्या है, एलो एलेरोफोबिया है, ठीक। और ठंडे से कोई डरता, ठंडी चीज़ से, तो उसको साइक्रोफोबिया है। अगर कोई व्यक्ति भीड़ से डरता है तो उसको कौन सी फोबिया है, उसको एक्लो मतलब एक्लोफोबिया है। अगर कोई व्यक्ति अंधेरे से डरता है तो उसको अक्लूफोबिया है। अगर कोई व्यक्ति औषधि से डरता है मतलब दवा से डरता है तो उसको फार्माकोफोबिया है, ठीक। अगर कोई व्यक्ति पुल पार करने से डरता है कोई, तो उसको कौन सी जो है फोबिया है, तो उसको जीफाइरोफोबिया है। कौन सी, जीफाइरोफोबिया।
और कोई व्यक्ति मतलब बच्चों से जो व्यक्ति डरते हैं उसको कौन सी फोबिया है? पेडियोफोबिया। जो व्यक्ति किताबों से डरते हैं उनको कौन सी फोबिया है? बिब्लियोफोबिया। तो आप लोगों को शायद बिब्लियोफोबिया होगी, किताबों से अगर आप डरते हैं तो आपको कौन सी फोबिया है? बिब्लियोफोबिया है। जो व्यक्ति भूतों से डरते हैं उनको कौन सी फोबिया है? तो उसको फास्मोफोबिया है। जो व्यक्ति ऊंचाई से डरते हैं उनको कौन सी फोबिया है? एक्रोफोबिया। जो दूसरी फोबिया होती है वह कौन सी फोबिया होती है मेरे भाई? वो कौन सी फोबिया होती है? इसे कुछ पशु दुर्भीति होती है। पशु दुर्भीति यही मतलब जैसे कि बिल्ली, बिजली से डरो, कुत्ते से डरो, कीड़े मकोड़े से डरो, पक्षियों से डरो। बिजली से डरने को क्या कहते हैं? एलोरोफोबिया। ठीक है, बिल्ली से एलोरोफोबिया। ठीक, सांप से डरने को किसे क्या कहते हैं? ओडिफोफोबिया। ठीक, अगर कोई व्यक्ति कैंसर से डरता तो उसको कैंसरोफोबिया। जो व्यक्ति मृत्यु से डरता है उसको कौन सी? थैनेटोफोबिया। यौन रोगों से जो व्यक्ति डरते हैं उनको वेनरोफोबिया। ठीक, रक्त से कुछ व्यक्ति डरते हैं तो रक्त दुर्भीति होती है। एगोरो मतलब एगोराफोबिया एक होती है। तो एगोराफोबिया माने होता है दुर्भीति। जैसे जो फोबिया शब्द है वो उसका हिंदी अगर देखेंगे तो उसका मतलब होता है दुर्भीति। ठीक है, तो जो एगोराफोबिया है और दूसरी जो है एगोरोफोबिया जो होती है, भीड़ भाड़ वाले स्थानों से जिसको डर लगता हो उसको एगोराफोबिया कहते हैं। ठीक, किंतु जो है एक प्रकार से आम स्थान पर उसको अच्छा लगता हो, ये सब चीज़ें। सामाजिक दुर्भीति जो होती है, तीसरी प्रकार की दुर्भीति जो होती है वह जैसे कि <coughs> इसमें क्या होता है कि व्यक्ति को अन्य व्यक्तियों की उपस्थिति का सामना करना पड़ता है, ऐसी परिस्थिति में उसे डर लग जाता है तो उसको क्या कहते हैं? सामाजिक दुर्भीति कहते हैं। दुर्भीति कई प्रकार की होती हैं। हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे चलते हैं, नहीं बहुत बड़ा लंबा हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका प्रतिबल। प्रतिबल की विशेषताएं बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप सभी लोग पढ़ लीजिएगा। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है मनोलैंगिक विकास की अवस्थाएँ, इसको बताइए। अगला विकास आपके मतलब प्रश्न है मूल प्रवृत्ति क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आगे देखिए आप सभी लोग, आगे है मनोग्रासित बाध्यता विकृति के लक्षण बताइए। नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि भीषिका विकृति से आप क्या समझते हैं, इन सभी विकृति के बारे में आपको बता दूँगा। अगला है दुर्भीति के प्रकार प्रकार बताइए, हमने आपको पहले बता दिया तीन ही प्रकार होते हैं इसके। ठीक है, कौन कौन से हमने प्रकार बताए? विशिष्ट दुर्भीति, एगोरा दुर्भीति और सामाजिक दुर्भीति। ठीक, ये चीज़ें हो गई। अगला है आपका काया प्रारूप विकृति से क्या तात्पर्य है। ठीक, काया प्रारूप माने क्या होता है? एक प्रकार शरीर को एक प्रकार से जो चीज़ें होती हैं, ठीक, काया प्रारूप प्रवृत्ति। अब इसको हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो अब उसके बाद में हम किसके बारे में चर्चा कर रहे हैं? खंड बा। अब खंड बा से कैसे प्रश्न आपके एग्जाम से पूछे जाएँगे, इसको देखिए आप सभी लोग। सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग 200 शब्दों में आपका होना चाहिए। ये बात यहाँ पर मैंडेटरी है, आपको इसको जानना होगा। ठीक, सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे दो सौ शब्दों में आपको प्रश्न को करना होगा और एक प्रश्न करने के लिए आपको यहाँ पर क्या चीज़ें होंगी, एक प्रश्न अगर आप करोगे यहाँ पर, अगर दूसरा प्रश्न मान लेते हैं आपको नहीं आता है, ऐसे यहाँ पर प्रश्न देखिए सबसे पहले असामान्य व्यवहार क्या है, इसकी कसौटियों को स्पष्ट कीजिए, ये प्रश्न पहला है। अथवा अगर मान लेते हैं ये प्रश्न आपको नहीं पता तो अथवा अगर दूसरा प्रश्न दिया है कि डी एस एम जो है आई बी की सीमाएं बताइए, ये दूसरा प्रश्न है। तो आप देखिए पहला और दूसरा प्रश्न जो है, अगर इनमें से केवल एक भी अगर आप जानते हैं तो उसका ही उत्तर आप अगर दे रहे हैं तो ही इम्पोर्टेंट है, तो भी एक प्रकार से आपको बच मतलब एक ही का प्रश्न का उत्तर आपको देना पड़ेगा। ठीक, यह बात आप ध्यान रखेंगे। डी एस एम क्या होता है भाई? डी एस एम जो होता है यह एक प्रकार से बात की जाए ये लक्ष्य का एक प्रकार से चीज़ें होती हैं। D S M I B I C D ten, एक I C D nine, D S M three भी होता है। ये सब एक प्रकार से I C D six, D S M द्वितीय, इस प्रकार से इन सभी के बारे में आप देखेंगे ये सब चीज़ें होती रहती हैं। ठीक, तो इसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे। डी एस एम के बारे में आप बताएंगे तो आपको शायद उसका जो है चीज़ें ना समझ में, डी एस एम क्या होता है और एक प्रकार से इसका पूरा नाम क्या है, तो वैसे इसका पूरा नाम होता है डायग्नोस्टिक स्टैटिस्टिकल मैनुअल, इसका पूरा नाम होता है। सन 1840 ईस्वी में पहली बार अमेरिका में मानसिक विकारों का विधिवत वर्गीकृत करण जो है उपलब्ध हुआ। इसमें केवल एक ही रोग से संबंधित विवरण को रखा गया। बाद में सन 1880 ईस्वी की गणना हुई, उसमें आठ मानसिक विकारों का भी वर्णन किया गया। धीरे धीरे क्या होता गया, वर्गीकरण करने की प्रथा बन गई और विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है वह डब्ल्यू एच ओ जो इसको कहते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है, उसने रोगों का अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण अर्थात आई सी डी का प्रकाशन प्रारंभ किया। पहले जो डी एस एम कहा जाता था, जो डी एस एम फर्स्ट सिक्स मतलब फर्स्ट से लेकर के जो फोर्थ तक आया है डी एस एम, वो जो है एक प्रकार से बाद में समाप्त हो जाता है और वही आई सी डी के नाम से प्रारंभ किया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने आई सी डी का प्रकाशन किया, उसे छठे अंक में पहली बार मानसिक विकारों को शामिल किया गया। अर्थात इसमें साइकोसिस की दस श्रेणी श्रेणियाँ, न्यूरोसिस की नौ श्रेणियाँ तथा व्यवहार और बुद्धि के विकारों की सात श्रेणियाँ बनाई। तभी से लेकर आज तक आई सी डी के अंक निरंतर प्रकाशित हो रहे हैं। अब तक दसवां अंक प्रकाशित हो चुका है जो है जो है आई सी डी के तहत। अब इसके बारे में हम I C D, D S M I, D S M जो है क्या होता है, आई सी डी क्या होती है, इनके बारे में हम विस्तार से आपको बताने का प्रयास करेंगे। डी एस एम थर्ड क्या है, फोर्थ क्या है, इन सभी के बारे में आपके सामने चर्चा करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है? अगला है मनोदैहिक विकृति के स्वरूप को स्पष्ट कीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है और अगर ये प्रश्न नहीं पता दूसरा आप कर सकते थे, उत्तर आघातीय प्रतिबल का एक प्रकार से विकृति की व्याख्या कीजिए। तो ये दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इनको पढ़ लीजिएगा, ऐसे आपके पेपर में आएंगे। आगे प्रश्न आप सभी लोग देखिए, आगे प्रश्न आपके इंपॉर्टेंट आ रहे हैं। अगला प्रश्न क्या है आपका? अगला प्रश्न है मेरे भाई कि चिंता मना स्नायु के लक्षण क्या, चिंता मना स्नायु के लक्षण क्या हैं, स्पष्ट कीजिए। अभी चिंता के बारे में हमने आपको बताया ही, हालांकि और भी बताने का प्रयास रहेगा। अथवा अगर के दूसरा प्रश्न आप पढ़ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट दुर्भीति के बारे में, फोबिया जिसको कहते हैं। दुर्भीति क्या है, इसके प्रकार आपको, लक्षण क्या होते हैं और कारण का भी वर्णन करें। तो दुर्भीति वगैरह मैं आपको बताने का भी प्रयास करूँगा, हालांकि आप सभी लोग एक बार पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका जो है डिस्थाइमिक विकृति के नैदानिक लक्षणों को बताइए। अथवा दूसरा प्रश्न है विभ्रम क्या है, स्पष्ट कीजिए। विभ्रम भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, विभ्रम के बारे में पढ़ लीजिएगा। और साथ जो है डिस्थाइमिक विकृति, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं आए दिनों। अगला प्रश्न है आपका मनोदशा विकृति है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो विकृति आपको विस्तार से पढ़ लेना कि विकृति होती क्या है। तो मनोदशा विकृति क्या है, इसके प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अथवा करके दूसरा प्रश्न दिया है आपके सामने, यहाँ पर देखेंगे क्या दिया है, शरार दुष्क्रिया, शरीर सॉरी शरार नहीं शरीर, शरीर दुष्क्रिया, यहाँ पर मात्रा नहीं लगा, शरीर दुष्क्रिया आकृति विकृति से आप क्या समझते हैं। तो शरीर दुष्-, दुष्क्रिया आकृति विकृति से आप क्या समझते हैं, ये भी प्रश्न बढ़िया आपका। अगला प्रश्न आपका है खंडसा, खंडसा से कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, इसको आप सभी लोग देखिए। इसको आप सभी लोग कैसे देखेंगे भाई, यहाँ पर देखेंगे नोट आपको पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग कितने शब्दों में होना चाहिए, तो पचास मतलब पाँच सौ शब्दों में आपका होना चाहिए। दो प्रश्न ही करने हैं, केवल पांच प्रश्न दिए गए हैं, इन पांचों प्रश्नों में से केवल आपको दो प्रश्न छाड़ लेने हैं, उन्हीं दो के उत्तर आपको लिख देने हैं। पहला यहाँ पर आप पांचों प्रश्नों को देख लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ऐसे दीर्घ उत्तर टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न क्या है, असामान्य व्यवहार के संज्ञात्मक मॉडल का वर्णन कीजिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रख लीजिएगा। असामान्य व्यवहार और असामान्य व्यवहार, या दोनों व्यवहार बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है मनोविज्ञान की दृष्टि से, आ, तो इसको जरूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद मनोविच्छेदी विकृति क्या है, इसके लक्षणों का वर्णन कीजिए। तो आप सबसे विकृति, जो विकृतियाँ होती हैं, विकृति जो सारी विकृतियों के बारे में आप विस्तार से पढ़ लीजिएगा, <coughs> जो कि विकृतियों से प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद में दुर्भीति से आप प्रश्न पढ़ लीजिएगा, ठीक। अगला फिर देखिए विकृति से प्रश्न, व्यक्तिगत <coughs> सॉरी जो है व्यक्ति किसी व्यक्ति विकृति के कारणात्मक कारणों का वर्णन कीजिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न एग्जाम से सारे प्रश्न पूछे गए हैं। समाज विरोधी व्यक्तित्व विकृति को स्पष्ट करते हुए इसके लक्षणों का उल्लेख कीजिए। अब देखिए अभी विकृति, समाज विरोधी जो विकृति है उसके बारे में भी प्रश्न पूछ लिया गया, तो विकृति ही है सब, सारे विकृति आप पढ़ लीजिए, असमान समान व्यवहार और एक प्रकार से बात की जाए ये पढ़ लीजिए आप दुर्भीति, तो लगभग आपका लगभग खत्म ही हो जाता है पूरा का पूरा मनोविज्ञान, मतलब बी ए सेकंड ईयर का Paper-1 लगभग खत्म ही हो जाता है। अगला है आपका जो है स्थिर व्यामोही विकृति क्या है, इसके प्रकार बताइए। तो आप विकृतियों के बारे में विस्तार से पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
तो ये हो गए आपके प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट थे, जो कि हमने आपके सामने प्रस्तुत किए। ओके, फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो होगा आपका द्वितीय प्रश्न पत्र का समाज मनोविज्ञान अर्थात सोशल Psychology. सोशल Psychology से कैसे प्रश्न बन सकते हैं उसको आपको बताने का प्रयास किया जाएगा। हालांकि आपने इसमें जो है Psychopathology के बारे में समझा, विकृति, दुर्भीति, इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है विस्तार से, सामान्य व्यवहार, असामान्य व्यवहार। हालांकि मैं एक आध दिन इसका Chapter-1 जरूर आपके सामने प्रस्तुत कर दूंगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार दुलार बनाए रखें। धन्यवाद आप सभी का।